दोस्तों, अगर आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हो और कोई प्रोडक्ट अगर आपको पसंद नहीं आता है तो आप उसे रिटर्न कर देते हो, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे लोग भी हैं जिन्हें product return करना नहीं आता है। तो आज के इस वीडियो में हम उन्हीं के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि product return kaise kare. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे comment करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हो या नहीं, और अगर करते हो तो कहाँ से करते हो। तो अब जान लेते हैं कि product return kaise kare. दोस्तों, अगर आप लोगों ने ऑनलाइन शॉपिंग की है और आपको प्रोडक्ट पसंद नहीं आता है तो आप उसी ऐप में जा करके उस प्रोडक्ट को रिटर्न डालने का रिक्वेस्ट डाल सकते हो। हालांकि ऑनलाइन ऑर्डर करने से पहले आपको ये जान लेना चाहिए कि उस एप्लीकेशन या उस वेबसाइट में product return करने का फीचर है या नहीं। प्रोडक्ट को रिटर्न करने के लिए आप उस ऐप के में जा सकते हैं और उस ऐप में जाने के बाद फिर वहां पर आपको ऑर्डर सेक्शन में चले जाना है और ऑर्डर सेक्शन में जैसे ही आप चाहेंगे तो आपको product return करने का एक ऑप्शन मिल जाएगा। या फिर ज़्यादा जानकारी के लिए आप इनके कस्टमर केयर नंबर पे कॉल करके भी product return के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो product return के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको product return करने का ऑर्डर डाल दिया जाएगा और डिलीवरी बॉय आपके घर पे आएगा और प्रोडक्ट को वापस ले जाएगा और आपका रिटर्न कर देगा और जो भी पैसे आपने पे किए थे वो आपके बैंक अकाउंट में ऐड हो जाएंगे। तो अगर आपको product return से रिलेटेड कोई भी इशू है तो जिस भी ऑनलाइन शॉपिंग साइट से या वेबसाइट से आप शॉपिंग करते हो उनके कस्टमर केयर नंबर पे कॉल कीजिए तो आपको रिटर्न करने का पूरा प्रोसेस वो लोग बता देंगे। और अब जानते हैं क्या online product return कर सकते हैं या नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, आप ऑनलाइन ही प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं। आज के समय में हर शॉपिंग साइट आपको उनके ऐप के जरिए product return करने का ऑप्शन दे देती है। और अब जानते हैं क्या product return करना आसान होता है। तो जी हाँ दोस्तों, product return करना बिल्कुल ही आसान होता है। आप ऑनलाइन ही एक क्लिक की मदद से अपने मंगाए हुए प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे comment करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपको किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।